है ऩालो फ्रेंड्स वेल्कम बेकड़ स्टु मै चेनल, आज हम आपके लिगे शराला-गह्रा ड्रेस बनाने वाले हैं, जिसकी लिए हमने यह पैंपलम खुर्ति के लिए फैब्रीक लिया हैं, जो कि नेड़ का फैब्रीक है, और साथ ही हमने यह सेंतोन का अस्तर लिया हैं, तो इस पेम्बलम कुर्ती के लिए अमनी टू मीटर फैब्रिक लिया है देख सकते हैं नेट का फैब्रिक है जो कि डिजाइनर फैब्रिक है और यह आपको लोकल शॉप पे आसनी से मिल जाएगा इससे आप केम्बलम कुर्ती बिनाएंगे तो बहुत ही सुन्दर लगीगा आ यह फोरफोल हो जाएगा और लाइन को निचे से लाइन खीच देंगे कपड़े को सिधा कर लेंगे इस तरह से और यहां पर लंबई की मार्किंग करेंगे तो लंबई हमारी बारा है तो हमने यह साड़े तेरा पर निशान लगा लिए लंबई का दुनों साइट से और एक लाइन खीच लेंगे इस तरह से तो हमने लाइन खीच लिए शोल्डर के लिए मार्क करेंगे शोल्डर हमारे 14 के है तो साथ पर मार्क कर देंगे इस तरह से और जो हमारी आर्म होल लेंदे यह भी हम साथ पर मार्क कर लेंगे इस तरह से या साथ थोड़ा सा कम ले सकते हैं और उपर से इसको मिला लेंगे इस तरह से तो यह हमारा armhole box ready हो जाएगा front armhole के लिए 1 inch अंदर की side mark करेंगे और उपर से तीछा मिला देंगे इस तरह से उसमें हम गोला ही देदेंगे अंदर की side तो यह हमारा front armhole हो जाएगा और यह हमारा बेकरमॉल, यहां से चेस्ट कमा करेंगे, चेस्ट बद्ती से, तो उसका चोता बग 8 इंच, उसमें 2 इंच लोजिब एट कर दीए, कमर, कमर हमारी सत्ता इसकी है, तो हम साथ में सोड़ा सा कम पर निशान लगा लेंगे, और इसमें 2 इंच लोजिब एट कर दें कि अपर इसलिय का मार्जिन इस तरह से तो यह हमारा फिटिंग का और यह अमारा मारोटनिक निषान दोनों लग गए कि अब यहां से त्यूंग गले का मारंकिंघ करेंगे गले हम बॉरटमिक बनाने वाले हैं तो चार इंच में पस हो so आप चाहे तो 3.5 भी रख सकते हैं, एक box मिना लेंगे, और एक bot neck का shape दे देंगे इस तरह से, अब यहां से हम shoulder down करेंगे, half inch और back part के लिए हम थोड़ा सा half inch उपर लेंगे, पिछी के side, ताकि हमाई fitting अच्छे से बेड जाए, तो हमने back के लिए हलका सा उपर से half inch इस्टा लि इसकी cutting कर देंगे हम, पिले हम back part की cutting करेंगे, तो यह दुने पार्ट निकल चुके हैं, जिसमें से हम front part निकाल लेंगे, अलग कर लेंगे, अब यह front part जो हमने अलग निकल आ था, इसकी हम armhole की cutting कर लेंगे, और जो उपने half inch इस्टा लिया था, यह front armhole में कम करना है, अब हम उसकी लंबाई की cutting करेंगे, जो कि हमारा gear की लंबाई होगी, कपड़े को two fold कर लिया है, और इसकी लंबाई, जो भी आपकी लेंथ हो, उसमें से आपको चोली का माइनस करके ले लेना है, तो हमारे यहाँ पर यह gear आएगा, 3.5 इंच का, तो हमने इस 1.5 इंच में mark कर दिया है, आपको 1 इंच प्लस कर लेना है, जो भी आपकी लंबाई हो, उसमें, चोली का माइनस करके, तो इस तरह से हमारे यह दो पट्टिया कर चुकी है, हमारे gear के लिए, बेक साइट और फ्रंट साइट के लिए, इस तरह से देख सकते हैं, अब हम अस्तर के उपर, जो हमने यह चोली का काटी थी, उसको रख कर कटिंग कर लेंगे, इस तरह से, यह हमारे शाइनिंग वाला फैब्रिक है, तो हमारे दोनों पट्ट कर चुके है, और हमने यह कोटेंग कास्ता भी ले लिए, जो कि हम अंदक की साइट लगाएंगे, इस तरह से हमारे यह चोली काटिंग हो चुकी है, इसमें हमारे थी, थी रियर में हो जाएगी है, जो यह शाइनिंग वाला फैब्र काट लिया है, जो कि हम आगे लगाएंगे, चोली के अंदर, और फिर इसके उपर यह जो पट्टिया काटी थी, 13 इंच की, दोनों साइट के लिए, तो इन पट्टियों से हम गैधरिंस बनाएंगे, यह पैमपलम कूरती होने वाली है, तो इसमें हम शॉर्ट ही रखेंगे इसको, इस तरह से, अब सबसे पहले हम, जो हमने यह शाइनिंग वाला फैब्रिक था, उसके उपर नेट को रखकर, पीन से अटेज कर लिए, अच्छे से, ताकि खिसके नहीं, अब सीधे वाले फैब्रिक के उपर आपको, यह कोटन का फैब्रिक रखना है, इस तरह से, फ अब गले के अंदर नोचेस लगाएंगे, चुछुटे, ताकि हमारा गला अच्छे से पलट जाए, अब हम आर्मोल की सिले लगाएंगे, क्योंकि हम इनको बेकलेस मिनाने वाले हैं, इसके अंदर स्लीप्स नहीं लगाएंगे, इसलिए हमने आर्मोल के अंदर सीले लगा सकता है, विसके जब आपको स्लीप्स लगानी पड़ेगी, अब इसके चुटे नोचेस लगा लेंगे, अब इसको सीधा कर लेंगे उपर से, इस तरह से, अंदर से किसते हुए, शोल्टर के यहां से, और अच्छे से से सैट कर लेंगे इसको, तो यह आपका बिल्कूल रे और एकजस्ट हो जाए, अब हम गले के अंदर फिनिशिंगी सीले लगा लेंगे, तो देख सकते हैं, मैं गले के अंदर अच्छे से फिनिशिंगी सीले लगा लिए, शोल्टर के यहां से सीले लगा लेंगे, अब इसके टक्स पॉइंट का निशान लगाएंगे, टक्स अब दोनों को मिला लेना इस तरह से तो आपके दोनों निशान एक दूसरी लग जाएंगे और इस तरह से हमाँ दूसरे निशान लग जाएगा दोनों टक्स को लगा लेंगे हम तो देख सकते हम यह दोनों टक्स लगा लिए अब हम इसी तरह से दूसरा पार्ट भी में रेडी कर लिया है अब दोनों के शोल्डर स्टेज कर लेंगे हम तो देख सकते हैं चोली के दोनों पार्ट स्कोटेज कर लिया है उपर से अब हम जो हमने ये गेरे के लिए नेट काठा था उसकी चुनटे बनाएंगे छोट ॉब जो आग्ज्य वाला पटतर है उसको आग्ज्य लगा देंगे तो पको पिछे पर बढ़ा देंगे छूट्य चुन्टेट बनाने मिल्कूल बारिक बारिक इस तरह से आपको बिल्कुल हल्की हल्की चुनड़े बनानी है अस्तर आप बात में लगानेगा इसके उपर हम अस्तर बात में लगाएंगे यह देख सकते हैं इस तरह से हमको छोटोड़ी गैदिंग्स लेनी है तो इस तरह से हमारा ये फ्रंट पार्ट रेडी हो जाएगा इस तरह से हम बेक पार्ट में भी इसे चुनेट डाल देंगे अब इसके उपर हम अस्तर का कप्र रखेंगे जो हमने काटा था और अब मिला शेप में उसको सिल देंगे ये देख सकते हैं हमने सिल लगा ये लगा दी है इसे तरह हमने बेक पार्ट में भी कर दी है सिल ये देख सकते हैं इस तरह से कि दुनों साइट से हमारा रेडी हो चुका है अब इसके अंदर हम फिटिंग का निशान लगाएंगे तो फिटिंग का निशान लगाने के लिए हम कपड़े को इस तरह से उल्टा कर लेंगे और यहां से फिटिंग का मार्किंग करेंगे और हम यह नेट वाला और अस्तर वा लगानी था कि अस्था औरर यहां से आपको अस्था को अलकत कख लेना है और सक्षन ciąग फर्वाली के उपर सेले लगानी Mai अब मक्त देख सकते हैं अब यह जो अस्थे यह स्था वाला है नेट को उन्दर दबा लेंगे और अस्था वा फैसे उपर सिलिए लगाएंगे इसी तरह से आपको दूसरे साइट भी करना है अब यहां से हम फिटिंग का निशान लगाएंगे बिल्कुल आपको नीचे तक लेजाने हैं यहीं से स्टॉप करके अलका सा घुमा देना है तो देख सकते हैं फिटिंग लगा दी है इस तरह से आपकी यह पैंप गरााशरा नेक्स्ट वीडियो में शेयर करेंगे तो इसका नेक्स्ट पर्ट देखना ना बूलें तो देख सकते हैं इससरसे हमारी यह पैंपुलम कूर्थी एडियो ओ और नेक्स्ट वाले पार्ट में हम और भी अच्छी वीडियो लाने वाले हैं नेट के लेंगे वगेरा हम आपके लिए आने वाले हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा शेयर कीजेगा और लाइक कीजेगा थैंक ये फॉर वाचिंग झाले हैं ये वाचिंग